Hello friends and welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड के नेक्स्ट लेक्चर की, रोल्स ऑफ नर्सेस। हमारे नर्सेस के क्या क्या रोल्स होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले as a coordinator, as a communicator, teacher, counsellor, manager, leader, team player, motivator, delegator, critical thinker, innovator, researcher, advocate. ये सारे क्या हैं हमारे रोल्स हैं नर्सेस के। तो आइए इनको एक एक करके डिटेल में पढ़ते हैं। कोऑर्डिनेटर, इसमें क्या होता है कि कोऑर्डिनेट और प्लान करती है केयर को। हमारी नर्स का काम होता है कि जो केयर वो पेशेंट को देने वाले उसको वो कोऑर्डिनेट करे और प्लान करे, और जो फ्रेगमेंटेड केयर है उनको टुगेदर पीस करे, प्रिपेयर करे पेशेंट को डिस्चार्ज के लिए और liaison in health care team में। अब बात करते हैं कम्युनिकेटर की। तो कम्युनिकेटर में सबसे पहले उसका काम होता है कि जब पेशेंट हमारा वार्ड में आया है, हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है, तो वो उसके साथ साथ अपना रैपॉर्ट को बिल्ड करे, इस्टेब्लिश करे रैपॉर्ट को। सेकंड होता है कि इस्टेब्लिश करे थेरेपेटिक रिलेशनशिप। थेरेपेटिक रिलेशनशिप हमारा ऐसा रिलेशनशिप होता है जो स्टार्ट होता है हमारा जब पेशेंट हमारा वार्ड में एडमिट होता है, किस लिए? ताकि पेशेंट जो है हम पे ट्रस्ट करे, वो कंफर्टेबल हो सके, वो हमें अपनी प्रॉब्लम्स को ईजिली हमसे शेयर कर सके और उसके अकॉर्डिंग हम उसको केयर प्रोवाइड कर सकें। और ये रिलेशनशिप हमारा जब पेशेंट ठीक हो जाता है तो वहीं पे एंड हो जाता है। बिवेयर ऑफ वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। हमारी नर्स को पता होता है वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहाँ पे यूज़ करना है। असर्टिव कम्युनिकेटर होती है वो। नेक्स्ट आता है टीचर। तो एजुकेट करती है पेशेंट को डेवलप करने में सेल्फ केयर एबिलिटीज़ कि पेशेंट अपने आप की केयर कितनी खुद से कर सकता है। प्रोवाइड करती है नॉलेज को, knowledge to patient to allow patient to make inform decision. ऐसी नॉलेज देती है वो, अगर पेशेंट को कोई प्रॉब्लम है तो वो उसके रिगार्डिंग उसको नॉलेज देगी। कोई प्रोसीजर करने वाली है तो वो उसको नॉलेज देगी कि आपके साथ में हम ये प्रोसीजर करने वाले हैं, ताकि वो करेक्ट डिसीजन ले सके। डेमोन्स्ट्रेट करती है नीडेड स्किल्स को, जो स्किल्स ज़रूरी है उनको बताती है, वो डेमोन्स्ट्रेट करती है। प्रमोट करती है हेल्थ को, प्रिवेंट करती है इलनेस को, रिस्टोर करती है हेल्थ को, फैसिलिटेट करती है कोपिंग को, कोपिंग में हेल्प करती है हमारे पेशेंट की। आता है एज अ काउंसलर, तो असिस्ट और गाइड करती है पेशेंट को सॉल्व करने में प्रॉब्लम्स और मेकिंग डिसीजन। बहुत टाइम ऐसे आते हैं कि जब हमारे पेशेंट होता है वो ठीक से नहीं सोच पाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है डिसीजन मेकिंग में, तो वो उनको हेल्प करती है प्रॉब्लम को सॉल्व करने में और डिसीजन मेकिंग में। यूटिलाइज़ करती है अपनी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को, जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप बनाई होती है उसने उसको यूज़ करती है। नर्सेस कभी भी पेशेंट के बिहाफ में डिसीजंस नहीं लेती, वो उनको बताती है कि हाँ कि करेक्ट क्या है, क्या उनको करना चाहिए। यूटिलाइज़ करती है नर्सिंग प्रोसेस को वो।
मैनेजर, मैनेजर में क्या होता है कि पहले वो केयर को प्लान करती है, उसको वो ऑर्गेनाइज करती है, डायरेक्ट करती है, कंट्रोल करती है और डेलीगेट करती है। मैनेजमेंट प्रोसेस कैसे होती है हमारी? प्लानिंग में क्या आता है कि पहले वो देखती है कि हमारे पेशेंट को ज़रूरत क्या है, उसकी नीड्स क्या है, उसके अकॉर्डिंग वो केयर को प्लान करती है कि अगर हमारा कोई फीवर पायरेक्सिया का पेशेंट है तो उसको क्या ज़रूरत है, क्या उसकी नीड्स है, उसके हिसाब से वो केयर क्या करेगी, प्लान करेगी। ऑर्गेनाइजिंग में क्या होता है, identify the resources to meet goals. अब वो ये देखती है कि उसके पास रिसोर्सेज कितने हैं जो उसके गोल को मीट करने के लिए ज़रूरी है, उतने ही रिसोर्सेज में वो क्या करती है, अपनी नीड्स को पूरा करने की कोशिश करती है, गोल्स को। डायरेक्टिंग में leading others in reaching goal, वो दूसरों को हेल्प करती है कि जो उनके गोल्स हैं वो उन, उन तक पहुँच पाएँ। कंट्रोल में मॉनिटरिंग ऑन गोइंग इवेल्यूएशन, जो भी इवेल्यूएशन चल रहे होते हैं वो उनको मॉनिटर करने की कोशिश करती है। एंड डेलीगेट्स, डेलीगेशन में क्या होता है, हमारे पांच राइट्स होते हैं डेलीगेशन की, कि राइट टास्क होना चाहिए, राइट पर्सन पे होना चाहिए, राइट सर्कमस्टांसेस में होना चाहिए, राइट कम्युनिकेशन होना चाहिए और राइट फीडबैक होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अब आता है एज अ लीडर। लीडर क्या करती है वो, उसमें विज़न होती है कि वो एनर्जाइज कर सके अदर्स को, मोटिवेट करती है अदर्स को गोल्स को अचीव करने में, इंकरेज करती है अदर्स को कि अपना बेस्ट दे सकें, वर्क करती है कोलैबोरेटिवली। हम एज अ नर्सिंग स्टाफ जब वर्क करते हैं तो हमें as a team member work करना होता है, तो वो कोलैबोरेटिव वर्क करती है। Have a wider variety of roles than manager, manager से ज़्यादा रोल होते हैं एक लीडर के। अब आता है मोटिवेटर। मोटिवेटर में क्या होता है कि उसकी इंटरनल इम्पल्स ऐसी होती है कि वो अलाउ करती है दूसरों को कि वो क्या कर सके, चेंज कर सके बिहेवियर को। नर्स होती है मोटिवेट करती है पेशेंट को चेंजेस लाने में कि पॉजिटिव एटीट्यूड से, लिसनिंग पेशेंट नीड, पेशेंट की नीड्स को जानने के बाद एनकरेज करती है उसको रिवार्डिंग से, डिवोट करती है टाइम और energy, energy to assist with changes, और क्या करती है, हेल्प करती है उसको चेंजेस को असिस्ट करने में। अब आता है इनोवेटर। इनोवेटर में क्या होता है, takes action to make things happen. अब वो क्या करती है, एक्शंस लेती है ताकि चीज़ें हो पाएँ जिसने केयर प्लान की है। इनिशिएट करती है चेंजेस को और के प्रॉब्लम्स को देख के ये नहीं कहती कि हाँ कुछ नहीं हो सकता, वो कोशिश करती है कि उसे कैसे करके वो सॉल्व कर सकती है। क्रिटिकल थिंकर, हम अपने पूरे स्टडी ईयर्स में जितना भी कुछ पढ़ते हैं वो तो हम इजीली अच्छे से पढ़ लेते हैं, लेकिन क्या होता है कि हम जब प्रैक्टिस करते हैं एज अ स्टाफ कहीं भी, तो हमें क्या होता है कि क्रिटिकली सोचना होता है कि हाँ हमारे पास इतने लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, हमारे पेशेंट की कंडीशन ऐसी है, तो हम उतने लिमिटेड रिसोर्सेज में अपने पेशेंट को क्या बेस्ट से बेस्ट केयर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो एक नर्स को क्रिटिकल थिंकिंग होना बहुत ज़रूरी है उसके लिए। A way of looking at problem other than obvious, वो दूसरों से अलग सोचती है प्रॉब्लम्स के बारे में, उसका देखने का नज़रिया ही अलग होता है। Looking at the big picture, माना इस तरीके से अब आता है रिसर्चर। रिसर्चर में क्या होता है कि वो डाटा कलेक्ट करती है इंप्रूव करने के लिए नर्सिंग प्रैक्टिस को, प्रोवाइड करती है info for evidence based practice. वो क्या करती है, एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस को करती है, स्टडी करती है और done on nursing practice. Nursing practice जो है उन पर स्टडी करती है कि अगर हम माने किसी को, किसी का सैम्पलिंग कर रहे हैं, ब्लड सैम्पलिंग कर रहे हैं, तो हाँ हम उसे स्प्रिट से पहले क्लीन क्यों करना चाहिए। वो क्या करती है, उस पर स्टडी करती है, नर्सिंग प्रैक्टिस पे एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस करती है, एजुकेट करती है और एडमिनिस्ट्रेशन करती है, प्रोवाइड करती है प्रोफेशनलिज्म टू नर्सिंग, नर्सिंग में प्रोफेशनलिज्म को प्रोवाइड करती है वो। अब आता है एडवोकेट करना, प्रोटेक्ट करती है, सपोर्ट करती है हमारे पेशेंट को, पेशेंट के रिप्रेजेंटेटिव को फॉर ऑल पेशेंट। असर्टिवनेस होती है इसमें, प्रमोट करती है सेल्फ डिटर्मिनेशन को। तो ये हमारे कुछ रोल्स हैं एक नर्स के। आई होप कि आपको ये समझ आए होंगे। कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम ग्रुप पे। मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके डाउट्स को क्लियर करने की। दोस्तों छोटी सी वीडियो थी, आई होप आपको समझ आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल पे नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अब नर्सिंग एप्टीट्यूड की क्वेश्चन सीरीज़ लेके आने वाली हूँ। Thanks and have a nice day.